कैसे हो आप सब? आप से बच्छे होंगे? मैं विश्वास करती हूँ. आप सब काानी सुनने के लिए तयार है? तो चलिए, अज़े में एक मज़ीदार काानी सुनेंगे. एक जेम्स करके एक लड़का था और वो पता है वो इश्व मसी से हमेशा वो प्रातना करता था. लेकिन पता है वो प्रातना में क्या बोलता था? वो हर वक्त उसके जीवन में जो भी परशानिया होती है ना कि अरे मेरे जीवन में ये परशानी है इश्व मसी, मेरे जीवन मे ये परशानी है ये है वो है ऐसे करके वो ऐसे कम्प्लेन करके वो प्रातना करता था वो तो एक दिन इश्यमसी जेम्स के पास आते हैं तब जेम्स को इश्यमसी बोलते हैं कि जेम्स मैं तुझे एक काम दो तो उस काम को करेगा क्या करके तब जेम्स बोलता है हां बोली इश् उसको दो box देते हैं एक golden box देते हैं और एक black color का box देते हैं तब इश्यमसी जेम्स से बोलते हैं कि इस golden box में तेरे जीवन में जो भी आशिश है तेरे जीवन में जो भी blessings है उसको लिख लिख कर तो इस golden box में डालना ऐसे करके जेम्स को बोलते हैं तब जेम्स बोलते हैं हाँ इश्यमसी में लिख के डालूँगा करके और बोलते हैं कि इस black box में जो भी तेरे जीवन में जो परशानी होती है जो कश्ट हुआ है तेरे जीवन में जो problems हुए हैं उसको तो लिख कर इसमें डालना ऐसे करके जेम्स को बोलत तब जेम्स को वो पता नहीं था जेम्स ने तो ले लिया और उसने क्या किया इश्व मसे ने उसे दो महिने का टाइम दिया था बोला कि दो महिने में तो यह सब करना करके तब जेम्स ने वो दोनों बॉक्स ले लिया और क्या करने लगा रोच वो लिख लिख कर लिख लिख क गए उसको वो क्या किया ब्लैक बॉक्स में डाल दा गया ऐसा वो रोज लिखता गया तब दो मैने बाद इश्व मसी उसके पास आए जेम्स के पास तब जेम्स से पूछा इश्व मसी ने कि जेम्स मैंने जो काम देया था तुने किया करके तब जेम्स खुशी से बोलता हाँ इश्व मसी मैंने किया है मैं आपको लेकर आकर दिखाता हूं करके तब इश्व मसी ने बोला ठीक है तू जाके वह गोल्ड कलर के बॉक्स को वह गोल्डन बॉक्स को लेकर आकर कर जेम्स को बोलता है तब जेम्स खुशी से जाता है और उस गोल्ड बॉक्स को वह उठाने के से जा रहा होता है लेकिन वो गोल्ड बॉक्स तो उठता ही नहीं वो इतना भार ही हो जाता है वो उससे उठता ही नहीं है तब वो बहुत कोशिश करता है बोलता है कि मैं उठाई लूँगा क्यों नहीं उठा पा रहा हूं मैं इसे करके वो उठाने की कोशिश करता है लेकिन वो उसको उठाई नहीं पाता है, तब इश्मसी बोलते हैं, जेम्स उसको उधर ही रहने दे, उसको उठाने की कोशिश मत कर उसको वहीं रहने दे, तो वो ब्लैक कलर की बॉक्स को लेकर आकर के बोलते हैं जेम्स से, तब जेम्स दोड कर जाता है और उस ब्लैक बॉक्स को उ गोल्डन बॉक्स इतना भारी है और यह ब्लैक बॉक्स कुछ भी हलका इतना करके ऐसे करके वह कन्फ्यूज हो जाता है तब ऐसे वह सोच रहाता है तब इश्यमसी जेम्स को आकर बोलते हैं कि देख जेम्स उस ब्लैक बॉक्स के नीचे क्या है होल है तब देख इस गोल्डन में जो परशानी आये हैं वो सब इस black box में वो क्या हो गया वो थोड़ी दिर रहा वो चला गया लेकिन आशिशे वैसे नहीं गई ऐसे करके इस्व मसी जेम्स को बोलते हैं कि तू भी क्या करता है थोड़ी दिर के परशानियों को देखकर complain करते रहते हो लेकिन मैंने तुम्ह को क्या होता हैा बहुत यह जेमस, जेमस दुख tenho जाता है कि इश्Us मेसी ने मेरे लिए कितने आाशिशे दिया मुझे किटना मेरे量 उन्हों ने भलाई को किया और मैं उसको भूल कर जो परशानी तोड़ी देर के और वो क्या हो जाती, चली जाती, वो खत्म हो जाती, उसको देखकर मैं कंप्लीन कर रहा था, ऐसे करके, वो माफी मांगता है, और उसके बाद से उसके प्रातनाओं कैसा होता है, पता है, वो इश्व मसी को हर वक्त धन्यवाद देकर वो प्रातना करने लगता है तो इस कानिस से हमें क्या सेखने मिलता है कि हम भी जेम्स की तरह कभी-कभी क्या करता है हमारे जीवन में जो बुराई हुए हैं जो परिशानिया हैं उसको देखकर हम क्या करते हैं मेरे जीवन में तो ये है मेरे जीवन में ये है ऐसा है करके हम परमेश्वर से कंप्लेन करते रहते हैं लेकिन परमेश्वर ने हमारे लिए जो जो भलाई को जो उनके अच्छे अच्छे काम जो परमेश्वर ने हमारे लेके उसको हम क्या करते हैं भूल जाते हैं लेकिन हमें भूलना नहीं हमें धन्यवाद करना जैसा एक वच्चन कहता है भजन सेंगिदा 103 में टू में हें मेरे मन यहोवा को धन्यक है और उसके किसी उपकार को न भूलना हमें क्या करना हमें कभी नहीं भूलना है हना इश्व मसी ने हमारे लिए अपने जीवन को दिया उनके वज़े से आज हम जिन्दा है आज हम जीवित है आज हम खुशी से हैं यहाँ पर किसके वज़े से इश्व मसी के वज़े से हम सास ले रहे हैं वो सब किसका अनुग्र है वो परमेश्वर का अनुग्र है, उनके अनुग्र के लिए हमें क्या करना है, रोज धन्यवाद करना, उनको धन्यवाद बोलना है, क्या बोलना है, थैंक यू जीसिस, आज मैं जिन्दा हूँ, वो किसके वज़े से, आपके वज़े से हैं न, तो जेम्स की तरह हमें कुड़ लेकिन आशी शे परमेश्वण ने हमें किति सारे ब्लाइय काम को किया है उसें अनसें कभी नहीं भूलनाए हैं उनको में इशो मसी को धन्यवात कहना है तो मैं विश्वास करती हूं कि आप सब को कहानी अच्छा लगा होगा थो हम अगली बार मिलेंगे लें लने और झाल झाल